अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
बरवाला के समीप के गाँव गैबीपुर के निवासी कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ कार्यकर्ता और इलाके के प्रमुख समाज सेवी गोपीराम नलवा ने उकलाना हलके से चुनाव लड़ने के लिए कमर कस ली है। गोपीराम नलवा को अटल विश्वास है कि पार्टी उन्हें टिकट जरूर देगी और वे छत्तीस बिरादरी के सहयोग से उकलाना हलके के विधायक बनेंगे। देखिए HAR NEWS संवाददाता कुलदीप सोनी बरवाला की गोपीराम नलवा गैबीपुर से विशेष बातचीत।
बात करते हैं उकलाना हलके के प्रमुख समाजसेवी और राजनीति में विशेष पैठ रखने वाले श्री गोपीराम नलवा जी, जो कि गांव गैबीपुर के निवासी हैं। गोपीराम जी नमस्कार।
नमस्कार जी।
आप हमें ये बताएं गोपीराम जी कि आप कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ कार्यकर्ता रहे हैं वर्षों से, और अब कांग्रेस पार्टी के तहत उकलाना हलका जो आपका अपना है, चुनाव होने हैं विधानसभा के, तो आपकी क्या इच्छाएं हैं हलके में चुनाव को लेकर?
ए, सर, ये मैं तीस साल से कांग्रेस का कार्य करता हूँ और कांग्रेस पार्टी से जुड़ा हुआ हूँ। पहले भी मेरा दो तीन बारी पैनल में नाम चला और फिर टिकट नहीं मिला। पिछली बारी भी जिस भी पार्टी ने टिकट दिया मैंने उसकी तन मन धन से उनकी मदद की, सेवा की। कांग्रेस पार्टी चाहेगी, मुझे अब की बार ये उम्मीद है कि कांग्रेस पार्टी ओडो का बहुत मान सम्मान रखती है। मैं ओड कम्युनिटी से हूँ और अब का विश्वास है कि एक टिकट ओड को जरूर देगी कांग्रेस पार्टी। जो उकलाना हलके में मेरी अच्छी जान पहचान है, अच्छी पकड़ है। अगर कांग्रेस पार्टी मुझे टिकट देती है, बहुत मतों से जीत के आऊँगा।
हम दुआ करते हैं जी पार्टी आपको टिकट दे और आप अच्छे मतों से जीते। जीतने के बाद उकलाना हलके के लिए आपकी क्या प्राथमिकता रहेगी?
उकलाना हलके की सबसे पहले विकास मेरे हलके का हो और लोगों के घर घर जाके और घर घर जाके लोगों की समस्या सुन के उन समस्याओं का हल कराने का काम करूंगा।
तो आपको कितना विश्वास है कि पार्टी आपको टिकट देगी?
मुझे अब की बार 101% विश्वास है कि कांग्रेस पार्टी हमारी कम्युनिटी ओड को जरूर टिकट देगी और जो वो उसका राइट भी उकलाना में ही बनता है। हम ऐसी कैटेगरी से आते हैं तो ओड को हरियाणा में कहीं टिकट नहीं दी जा रही और अब की पूरा 101% विश्वास है राहुल गांधी पे, दीपेंद्र हुड्डे पे, तंवर जी पे, बहन कुमारी सैलजा पे, वो सब इस कम्युनिटी की मदद करेगी और मुझे टिकट दिलाने का काम करेगी।
तो इससे पहले भी कभी टिकट के लिए प्रयास आपने किया था?
हर इलेक्शन में तीस साल बाद हमें करते रहे हैं, सबसे मिलते रहे हैं, सबने आश्वासन भी दिया पर टिकट नहीं मिली। फिर भी हमने किसी को भी टिकट दी, पार्टी नहीं छोड़ी और पार्टी उसी कैंडिडेट का जो कांग्रेस ने टिकट दिया उसकी मदद की है। आगे भी टिकट नहीं देगी तो भी कांग्रेस पार्टी जिस आदमी उम्मीदवार को टिकट देगी, मैं तन मन धन से उन्हीं की मदद करेंगे।
तो आपको क्या लगता है कि आने वाले टाइम में कांग्रेस पार्टी की ही जीत होगी और कांग्रेस पार्टी का ही समय आएगा?
कांग्रेस पार्टी की तो जीत पक्की है, कोई रोकने वाला ही नहीं है। जो हुड्डा साहब ने जो काम किए हैं वो लोग एक एक बात को जानते हैं कि हुड्डा छत्तीस बरादरी का लीडर है और जो काम किए हैं। मेरे गांव की बात करो, जयप्रकाश जी एमपी होते थे, रणधीर सिंह उनके भाई विधायक होते थे। मेरे गांव में उस टाइम करोड़ों रुपए के ग्रांट दिए। एक रिंग बांध था हमारा, बाढ़ आ गई थी, पंद्रह लोगों के पंद्रह दिन में पानी नहीं निकला हमारा, तीन दिन में जयप्रकाश जी ने रिंग बांध बनवाया, पानी निकलवाया। इस गांव में कम से कम तीन सौ मकान बीपीएल के जयप्रकाश जी ने आ, मतलब मदद की, उस हरियाणा सरकार ने मदद की। आज इस गांव में आज दस मकान भी नहीं बने। हुड्डा के टाइम में तीन सौ मकान, इस गांव में सात सौ बीपीएल कार्ड है जो हरियाणा का रिकॉर्ड है, और किसी गांव में नहीं है। क्यों गरीब जाती है यहाँ ज्यादा, तो सात सौ बीपीएल कार्ड गैबीपुर गांव में है जो हरियाणा में शायद किसी गांव में नहीं होंगे।
तो क्या भाजपा सरकार ने गांवों के प्रति कोई कार्य किया ही नहीं?
इनका तो कोई सिस्टम ही नहीं है सर।
मतलब किस लिए नहीं? आप क्या बताएंगे भाजपा के बारे में, क्या कहना चाहोगे?
तो भाजपा के बारे में क्या, जो वैसे ग्रांट आई है तो वो गांव के पैसे से बनाई है सरपंच ने, कोई थोड़ी बहुत ही ग्रांट आ गई जो आनी चाहिए थी वो नहीं आई। लोग धक्के खा रहे हैं। आज गरीबों के यहाँ मकान नहीं बन रहे, जो बीपीएल गरीब आदमी है, सब मजदूर के, अस्सी परसेंट लोग मजदूर बसते हैं, तो ठीक है। और वो जब जब कोई उसका मकान बनने की बात आती है तो ये कहते हैं इसका तो पक्का है। तो हरियाणा के अंदर तो कहीं भी नहीं है, दो भट्ठे वाली ईंट पजेरी की पका के वो ईंटों के खड़े करके पक्के और उसको पक्का मान लेती है। तो मतलब जब गरीब आदमी है, मजदूरी करते हैं, दिहाड़ी करते हैं, मकान दिहाड़ी कर करके ईंटों से बना लिए तो क्या वो अमीर हो गए? तो इसलिए ये समस्या यह सरकार नहीं समझती। उस टाइम हुड्डा साहब ने बहुत कुछ समझा।
तो आप क्या मान लो कि अगर कांग्रेस की सरकार आती तो इस समस्या का समाधान हो जाएगा?
पूरा हो जाएगा। गरीबों के प्रति कांग्रेस बहुत अच्छा काम करती है।
तो गोपी राम जी, हम ये माने कि आपका उकलाना हलके से पक्का दावा है चुनाव लड़ने का?
चुनाव का क्या, अब मुझे पक्का विश्वास है कि अब की बार टिकट ही मिलेगी एक सौ एक परसेंट।
गोपीराम जी, आप आज तक अपनी राजनीति में कांग्रेस पार्टी में रहकर किन किन बड़े कांग्रेस के नेताओं के संपर्क में रहे हैं?
देखो जी, जय नयन वर्मा और जी जयप्रकाश पूर्व केंद्रीय मंत्री, हमारे विधायक भी रहे हैं, उस टाइम बरवाड़ा था, उकलाना कॉन्स्टिट्यूंसी अब बनी है। चौधरी वीरेंद्र सिंह के साथ भी रहे हैं और लीडरों से भी अच्छे संपर्क रहे हैं। तो, तो हमेशा ही हमने तो कांग्रेस को साथ दिया और कांग्रेस के साथ ही रहे।
आपका जीवन का अधिकांश समय कांग्रेस की सेवा में ही चला गया।
हाँ, बिल्कुल चला गया।
बरवाला से कैमरामैन रोहित सोनी के साथ कुलदीप सोनी बरवाला की रिपोर्ट, HAR NEWS हरियाणा।